<clears throat> Mensuration में क्या होता है, सिंपल सी बात है, एरिया, वॉल्यूम, ठीक है, सरफेस एरिया, पेरिफेरी, इस तरीके के क्वेश्चन आपको पूछे जाएँगे, ठीक है। तो जितना आपको एग्जाम में या फिर NEET में क्वेश्चंस में, अ, ज्योमेट्री की यूज होती है, एरिया वॉल्यूम के फॉर्मुलेज की यूज होते हैं, अपन सिर्फ उतना देखेंगे। क्लियर है। सबसे पहली बात करते हैं ट्रायंगल के लिए। तो एक ट्रायंगल के लिए अगर बच्चा पार्टी में बात करूं, इसके लिए टूल यूज कर लेता हूं। हम्म, ठीक है, किसी भी एक रेगुलर ट्रायंगल के लिए अगर बच्चा पार्टी में बात करूं, किसी भी एक रेगुलर ट्रायंगल के लिए बात करूं तो आपको सिर्फ एक चीज पता होनी चाहिए, क्या चीज, उसका एरिया। तो अगर बच्चा पार्टी इसका बेस बी है और आपको ये परपेंडिकुलर हाइट एच पता है, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल जो होता है वो क्या होता है बच्चा party, half base into height. Base कितना है, बी है इस फॉर्मूले के हिसाब से, और हाइट कितनी है, एच। तो ये इसका एरिया हो जाएगा। तो एरिया का फॉर्मूला आपको एक ट्रायंगल के लिए अगर मैं बात करूं Mensuration के फॉर्म से, तो सिर्फ एरिया ऑफ ट्रायंगल आपको पता होना चाहिए। दूसरा आता है एक राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। तो राइट एंगल ट्रायंगल में अगर बच्चा पार्टी मैं बात करूं तो लेट से ये साइड ए है, ये बी है, ये सी है। तो सबसे पहली बात तो पाइथागोरस थ्योरम आनी चाहिए, हाइपोटेन्यूज। सबसे पहला बात जो तुम्हें पता होना चाहिए कि C square is equal to A square plus B square होता है। एंड मुझे पला-, पता है कि पाइथागोरस थ्योरम सबको पता है। दूसरी चीज तुम्हें क्या पता होना चाहिए, इसके लिए भी एरिया पता होना चाहिए। एरिया ऑफ ट्राइंगल कितना होता है, half base, right angle triangle का भी एरिया क्या होता है, हाफ बेस इंटू हाइट होता है। यहां तक सभी लोग कंफर्टेबल हैं। बेस कितना है, बी है, हाइट कितनी है, ए है, लिख देंगे। तो राइट एंगल ट्रायंगल के लिए और ट्रायंगल के लिए क्या, नॉर्मल ट्रायंगल के लिए सिर्फ आपको एक उसका एरिया पता होना चाहिए, दोनों के लिए एरिया का फॉर्मूला सेम होता है, half base into height. Clear है। इसके लिए आपको ये पाइथागोरस थ्योरम और पता होना चाहिए, C square is equal to A square plus B square होती है। नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, स्क्वायर।
या पहले ज्योमेट्री का यूज कर लेते हैं, सारी ज्योमेट्री में आया। स्क्वायर आ गया। नेक्स्ट स्लाइड पे क्या है, रेक्टेंगल, तो रेक्टेंगल ड्रॉ कर लो। फिर नेक्स्ट स्लाइड पे क्या है, सर्कल, तो सर्कल ड्रॉ कर लो। नहीं, सर्कल नहीं आएगा इससे, सर्कल के लिए दूसरा यूज़ करना पड़ेगा, शेप, ठीक है, सर्कल। थर्ड नेक्स्ट स्लाइड पे क्या है, क्यूब। सर्कल हो गया। फिर नेक्स्ट आते हैं क्यूब पे। क्यूब है यहाँ पे, क्यूब है यहाँ पे, हाँ ये रहा। ये कैसे कलर का क्यूब बनाया है इन्होंने, क्यूब क्यूब जैसा क्यों नहीं दिख रहा यार, ये क्यूब ही खराब है इनका, डिलीट करो। चलो क्यूब मैं अपने हाथ से बना दूँगा। फिर आता है स्फेयर, अच्छे से शेप का स्फेयर बना लेते हैं। फिर क्या आता है नेक्स्ट, सिलेंडर, ये रेडियस है, ये हाइट है। फिर नेक्स्ट क्या आता है, ट्रेपीजियम।
ये हो गया ट्रेपीजियम। चलो ये बच्चा पार्टी अपन ने ट्रायंगल देख लिया था। अब अपन आगे बढ़ते हैं स्क्वायर के लिए। तो अगर ये स्क्वायर है जिसकी साइड लेंथ ए है, तो क्या-क्या चीजें आप लोग को जाननी है। सबसे पहला जानना है पेरीमीटर। पेरीमीटर टोटल साइड्स, जो टोटल एज है इन सब की टोटल लेंथ। तो ऐसी चार साइडें होती है और एक साइड का लेंथ कितना है ए, तो four A perimeter of square हो जाता है। सेकंड जो आपको जानना होगा वो इसका एरिया जानना होगा, और एरिया क्या होता है स्क्वायर का, ए स्क्वायर हो जाता है। स्क्वायर का एरिया क्या होता है, एच, जो भी साइड लेंथ है उसका साइड लेंथ का स्क्वायर आपका एरिया हो जाता है। दैट्स इट। इसके अलावा एरिया स्क्वायर में भी कोई खास फॉर्मूले बनते नहीं। अब आता है रेक्टेंगल। तो अगर बच्चा पार्टी ये साइड बी है और ये साइड ए है, तो अगेन रेक्टेंगल के लिए भी आपको दो बातें जाननी है, एक उसका स्क्वायर और दूसरा पैरामीटर। तो पहला पैरीमीटर, ठीक है, तो बी लेंथ की कितनी साइड है, दो, ए लेंथ की कितनी साइड है, दो, तो टोटल पैरामीटर क्या आ जाएगा, two times A plus B. और वही बच्चा पार्टी सेकंड जो इसका एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपको पता करना है वो ए इंटू बी हो जाएगा। एरिया ऑफ रेक्टेंगल कितना हो जाता है दोस्त, ए इंटू बी हो जाता है। कंफर्टेबल है, क्लियर है। अब आता है नेक्स्ट पार्ट सर्किल। तो सर्किल की रेडियस कितनी है बच्चा पार्टी, आर है अगर, तो और इसमें दो चीजें पूछी जाएँगी इसके लिए भी, पैरामीटर और एरिया। तो सर्किल का पैरामीटर क्या होता है बच्चा पार्टी, टू पाई आर होता है। आर क्या रेडियस, तो पूरी जो ये लेंथ होती है ना, इस लेंथ की जो टोटल एज लेंथ होती है, टोटल पैरामीटर ऑफ सर्किल कहते हैं, टू पाई आर होती है। और बच्चा पार्टी वही मैं एरिया ऑफ सर्किल की बात करूँ तो एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है रेडियस के टर्म में। कंफर्टेबल है। अगर मैं डायामीटर के टर्म में बात करूँ तो pi D square by four होता है, जहाँ पे डी क्या है बच्चा पार्टी, इसका डायामीटर है। डी क्या है बच्चा पार्टी, इसका डायामीटर है।
R is radius, D is diameter. तो एरिया पैरामीटर और perimeter of circle and area of circle से आप आई होप सभी लोग कंफर्टेबल हो चुके होंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट पे, दैट इज क्यूब। ये कुछ शेप होता है क्यूब का। अगर सारी इसकी सारी लेंथ क्या होती है, सेम होती है। अगर ये एल है तो ये लेंथ भी क्या होगी, एल होगी, और ये लेंथ भी क्या होगी, एल होगी। सारी की सारी एज लेंथ क्या होती है, सेम होती है। ऐसी डायमेंशन की बॉडी को क्या कहते हैं, क्यूब कहते हैं। अब क्यूब के लिए देखो बच्चा पार्टी, एक तो तुम्हें सरफेस एरिया पता होना चाहिए और उसका वॉल्यूम पता होना चाहिए। तो सबसे पहला आता है टोटल सरफेस एरिया। तो एक क्यूब का टोटल सरफेस एरिया, देखो क्यूब की कोई भी साइड कैसी है, स्क्वायर शेप की है, तो स्क्वायर का एरिया क्या होता है बच्चा पार्टी, साइड लेंथ का स्क्वायर। और क्यूब के पास कितनी फेसेस होती हैं, छह, तो total surface area of cube कितना होता है, सिक्स एल स्क्वायर होता है। और वहीं बच्चा पार्टी मैं वॉल्यूम ऑफ क्यूब की बात करूं तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, एज लेंथ जो भी है एल, तो एल का क्यूब, एज लेंथ का क्यूब जो होता है वो वॉल्यूम ऑफ क्यूब होता है। कंफर्टेबल है। अब आते हैं अपने नेक्स्ट फिगर के लिए, स्फीयर। स्फीयर और सर्किल में बहुत अंतर होता है। सर्किल थ्री टू डी ऑब्जेक्ट होता है और स्फीयर क्या होता है, थ्री डी। ठीक है, जैसे फुटबॉल क्या है बच्चा पार्टी, एक स्फीयर है। अर्थ क्या है अपनी, एक स्फीयर है। लेकिन जैसे लड़कियां चूड़ियां पहनती हैं तो चूड़ी क्या है, वो एक सर्किल है या एक रिंग है। तो कोई भी अगर टू डी फिगर है, ठीक है, टू डायमेंशन में, जैसे प्लेट्स जो होती है जिसमें आप लोग खाना खाते हो, वो भी क्या है, एक सर्कुलर प्लेट है। लेकिन स्फेरिकल मतलब कोई थ्री डी वॉल्यूम एक्वायर कर रहा है। तो इस स्फीयर के लिए भी दो चीजें आएंगी, फर्स्ट सरफेस एरिया और दूसरा क्या आएगा, वॉल्यूम। तो अगर ये आर रेडियस का कोई स्फीयर है तो इसका जो टोटल सरफेस एरिया आएगा वो कितना आएगा, four pi R square. Total surface area कितना आएगा, फोर पाई आर स्क्वायर। और इसका जो वॉल्यूम होता है वो कितना आता है, फोर बाय थ्री। वॉल्यूम कितना आता है दोस्त, four by three pi R cube इसका वॉल्यूम आता है। कंफर्टेबल है। स्फीयर के शेप से क्लियर है कि इसका सरफेस एरिया क्या होगा, वॉल्यूम का। सिंपल फॉर्मूलेज है जो आपको ध्यान रखते हैं दोस्तों। सिलेंडर की बात करें तो सिलेंडर के लिए तीन चीजें आ जाती हैं। फर्स्ट कर्व्ड सरफेस एरिया, Curved surface area. Second चीज आपको ध्यान रखनी है total surface area. And third चीज आपको पता होना चाहिए इसके लिए क्या, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर। तो सिलेंडर की अगर बच्चा पार्टी मैं बात करूं तो जो कर्व सरफेस एरिया होता है, कर्व मतलब समझ रहे हो, कोई भी अगर सिलेंडर ले लो, जैसे कि ये पेन एक सिलेंडर है, तो इसकी जो कर्व्ड सरफेस है, ये वाली, ये एज वाली जो सरफेस है, इसका जो सरफेस एरिया आता है इसे क्या कहते हैं, कर्व्ड सरफेस एरिया कहते हैं। तो कर्व्ड सरफेस एरिया अगर आर रेडियस का है तो curve surface area of cylinder क्या होती है, पाई आर स्क्वायर एच आती है। वहीं अगर मैं टोटल सरफेस एरिया की मैं बात करूं तो टोटल सरफेस एरिया ये कर्व तो आएगा ही आएगा, लेकिन साथ में ये जो नीचे ऊपर दो बेसेस लगे हैं सिलेंडर के, ये इनका भी एरिया आ जाएगा, तो वो कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर एच प्लस, ऐसी कैसी कितनी प्लेट है सिलेंडर की, दो, एक नीचे एक ऊपर, तो two times pi R square और ऐड कर दोगे तो total surface area of cylinder आ जाएगा। और लास्ट आता है वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होता है, area of base into height. Area of base cylindrical है तो सर्कुलर बेस है तो पाई आर स्क्वायर तो एरिया हो गया, और हाइट कितनी है, एच। अगर एच हाइट है और आर रेडियस है तो जो वॉल्यूम आएगा वो पाई आर स्क्वायर एच आ जाता है इसका वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर। कंफर्टेबल है। अब नेक्स्ट कंसेप्ट जो फिगर आती है वो ट्रेपीजियम। लेट्स से ये साइज ए है, ये बी है। ट्रेपीजियम ऐसे फिगर्स होते हैं जिनकी दो साइड पैरेलल हो, दो साइड तो पैरेलल हो और बची हुई दो साइड पैरेलल ना हो, ठीक है। अगर ये वाली साइड भी पैरेलल होती तो क्या हो जाता है कि रेक्टेंगल हो जाता है। दो साइड तो पैरेलल है लेकिन ये बची हुई जो दो साइड है वो पैरेलल ना हो, तो ऐसे फिगर को क्या कहते हैं, ट्रेपीजियम कहते हैं। लेट्स से ये लेंथ ए थी, ये बी थी, और ये जो बेस है, बेस की लेंथ क्या है, सी है। कंफर्टेबल। तो इसके लिए सिर्फ तुम्हें एरिया ऑफ ट्रेपीजियम ध्यान रखना है, और इसका जो एरिया होता है वो क्या होता है, half base multiplied by sum of parallel sides.
Half base into sum of parallel side कर देंगे तो ट्रेपेजियम का एरिया आ जाएगा। तो यहाँ से अगर मैं एरिया की बात करूँ, हाफ बेस कितना है सी और हाइट कितनी है, सम ऑफ पैरेलल साइड कितना है ए और बी, ए और बी का एडिशन कर दें तो सम ऑफ पैरेलल साइड आ जाएगा ए प्लस बी। तो half base into sum of parallel side कर देंगे तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम आ जाता है। तो ये कुछ मेंसुरेशंस के फॉर्मुलेस थे, कुछ फिगर्स थे जिनके लिए सरफेस एरिया, वॉल्यूम या पैरामीटर आपको ध्यान रखने थे और आपको ध्यान <clears throat> अच्छे से मैंने बता दिए, इनको आप लर्न कर लीजिएगा। ठीक है, ठीक है बच्चों, थैंक यू। अब आगे बढ़ते हैं।